हेलो एवरियों दोस्ट नमश्कार श्वागट है आपका घरीलू गुलाटी के इस वीडियो में दोस्तो कैसे आप से भी आज हमाँ आपके लेकर आए हैं बहुत आसान सारजबूर घरीलू उसका इसे अपना कराव व्यक्ति की चाहे कितने भी पुरानी से पुरानी शराब की जो लथ है उस लथ से कैसे शुकार आपास सकते हैं करसे व्यक्ति की लथ को हमेशा के लिए छोड़ सकते हैं दोस्तों ये तो आप सबी चानते हैं आजकल हर व्यक्ति किसी ना किसी प्रकार से सराब की लथ से परिशान हैं शराब की लथ से जूज रहा है तो आप ऐसा क्या करें जिससे की व्यक्ति की चुलत है वो धीरे धीरे कर समात गोर व्यक्ति कैसे हमेशा के लिए सराब कभी भी सराब ना पिए इसके लिए आपको कुछ नहीं करना कहीं पर जाने की जरूरत नहीं घर से मिलने वाली कुछी ऐसी चीज़े हैं जिनसे हम व्यक्ति की जो लट है उस लट से शुटकार आपा सकते हैं व्यक्ति की लट से हमेशा के लिए दूर हो सकते हैं तो आईए जानते हैं आपको करना क्या है जिससे की व्यक्ति की लट छूटे और व्यक्ति सराब छोड़ दे दोस्तों सराब में निकोटीन, अलकॉल और आसेट की मात राइतने अधिक होती है उसकी वज़े से व्यक्ति की जो लट फुकत नहीं हो पाती व्यक्ति की लट दिन वदिन बढ़ती जाती है तो आप ऐसा क्या करें जिससे की व्यक्ति की लचूटे और व्यक्ति हमेशा के लिए सराब छोड़ दे कभी भी सराब ना पिये दोस्तो आपको करना क्या है सराफी ब्यक्ती को एक गलाज दूद पीने के लिए देना है जियां दोस्तों ये दूद तो आप और ने सबी के घर में हैं आपको करना क्या है दोस्तों सराफी व्यक्ती को रोज सुबा दूद अगर आप पीने के लिए देंगे आने की आपको करना क्या है सराफी व्यक्ती को रात का खाना छे बजे से पहले आप खिला दें सुबा और खाना खाने के बाद व्यक्ति को एक एक ग्लास दूद अगर आप पीने के लिए देंगे तो इससे काफी हद तक फायदा होगा व्यक्ति की जो लथ है वो धीरे दिये कर समाफत होगी और व्यक्ति हमेशा के लिए सराब छोड़ देगा कभी भी सराब नहीं पिएगा